अस्सलाम वालेकुम dear viewers, welcome back to the FAISAL SIRS ACADEMY YouTube channel. तो इस वीडियो में हम बात करेंगे JKSSB female supervisor के हवाले से जो सिलेक्शन लिस्ट आने वाला है, कब आएगा आपका सिलेक्शन लिस्ट, कब चांसेस हैं। तो यहाँ पर काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने प्रीवियस वीडियोस की कमेंट सेक्शन में पूछा है सिलेक्शन लिस्ट कब आएगा और उसके लिए आपको कितना वेट करना पड़ेगा, हम आपको इस वीडियो में बता देंगे। Before we are going to start this video, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और डेढ़ से डेढ़ या दो मिनट में आपके लूँगा यहाँ पर। इसमें आपके लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, वो ये है कि अभी जो है नई वैकेंसीज आई हैं twenty six thousand three hundred twenty six vacancy. जी हाँ, आप जो यहाँ पर देख रहे हैं twenty six thousand three hundred twenty six vacancies उन खुश नसीब स्टूडेंट्स के लिए जिनको लग रहा है कि हमारा पेपर जो है JKSSB female supervisor का ठीक हुआ है या किसी का ठीक नहीं हुआ है, तो यहाँ पर भी वो लक आजमा सकता है। फीमेल सुपरवाइज़र में 186 टोटल वैकेंसीज है, तो यहाँ पर 26,326 वैकेंसीज है जिसमें आप एलिजिबल हो tenth pass, twelfth pass and all graduates in any stream. किसी भी स्ट्रीम में आपने ग्रेजुएशन की है तो आप इन पोस्ट्स के लिए अप्लाई कर सकते हो, जिसके लिए एज क्राइटेरिया रखा गया है 18 साल से लेकर 32 साल तक, यानी एटीन, एटीन से लेकर 32 इयर्स की एज इसमें जो है स्टूडेंट्स अगर हैं इस ग्रुप की तो वो इसमें फॉर्म भर सकते हैं। तो मैं बता दूंगा आपको कि ये कौन सी वैकेंसीज़ है, यहाँ पर मैं आपको बता दूंगा। पहले यहाँ पर S S C C G L ने कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल की अठारह हज़ार वैकेंसीज़ है, जिसमें आपको यहाँ पर पोस्ट देखने को मिलेंगी। सब इंस्पेक्टर का पोस्ट है, इंस्पेक्टर का पोस्ट है, income, inspector of income tax का पोस्ट है, असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर है, जूनियर स्टैटिस्टिकल ऑफिसर हैं, अकाउंटेंट हैं, टैक्स असिस्टेंट हैं और बाकी पोस्ट्स इसमें आपको देखने को मिलेगा, जिसके लिए आपको क्वालिफिकेशन रहने वाला है यहाँ पर ग्रेजुएशन। किसी भी स्ट्रीम में चाहे आपने B S C, B A, B com किया है तो आप इसमें फॉर्म जो है लगा सकते हो। और इसमें both male and female students इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और एग्जाम सेंटर रहेंगे जे एंड के स्टूडेंट्स को श्रीनगर, जम्मू, सांबा, लेह और करगिल में भी एक सेंटर यहाँ पर जो है जे एंड के स्टूडेंट्स के लिए आपको देखने को मिलेगा। और एज का मैंने आपको बता दिया है। अगर आप ऑनलाइन ये घर बैठे बैठे फॉर्म सबमिट करवाना चाहते हो तो यहाँ पर आपको ऑपरेटर का नंबर दिया है, आप इसे राब्ता कर सकते हो, अपना फॉर्म सबमिट करवा सकते हो। और यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट्स इसके लिए लगेंगे आपको graduation marks card, tenth marks card, इसी तरह जो आपको photograph, signature, Aadhaar card, email ID and category, अगर किसी के पास कोई कैटेगरी है तो वो इसमें अप्लाई कर सकता है। यहाँ पर वो स्टूडेंट्स की मैं बात करूँगा जिन्होंने भी एग्ज़ाम दिया है ग्रेजुएशन का लेकिन उनका मार्क्स कार्ड नहीं आया है, तो वो स्टूडेंट इसमें जो है अप्लाई कर सकते हैं, they are also eligible. या किसी का सिक्स्थ सेमेस्टर चल रहा है वो भी इसमें एलिजिबल है, वो इसमें फॉर्म भर सकता है। तो यहाँ पर इस सी जी एल का आपका लास्ट डेट रहेगा twenty four seven two thousand twenty four. तो ये आपका लास्ट डेट रहेगा, ये आपको यहाँ पर याद रखना चाहिए।
उसके बाद हम बात करेंगे class fourth MTS multitasking की वैकेंसीज यहाँ पर निकली हैं 8326। जी हाँ, 8326 टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज, जिसमें आपको टेंथ पास जो भी स्टूडेंट्स है, टेंथ ट्वेल्थ पास, वो इसमें जो है एलिजिबल हैं और इसमें मेल फीमेल जो है दोनों एलिजिबल हैं, दोनों आप फॉर्म भर सकते हो। इसका भी सेंटर श्रीनगर, जम्मू एंड सांबा है एग्ज़ाम के लिए। और इसके लिए जो एज क्राइटेरिया है, इसके लिए एज क्राइटेरिया यहाँ पर रखा गया है 18 साल से लेकर 27 साल तक, यानी 18 टू 27 ईयर्स ऑफ एज जो है इन पोस्ट्स के लिए आपको लगेगी। और डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से चाहिए वो आपको यहाँ पर मेंशनड है कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए। Tenth marks card, photograph, signature, Aadhaar card, email ID या अदर जो कैटेगरीज होती हैं वो आप इसमें दे सकते हो। ऑनलाइन के लिए आपको यहाँ पर नंबर दिया गया है, इस ऑपरेटर से आप बात कीजिए, राब्ता कीजिए, व्हाट्सएप कीजिए, तो वहाँ से आप जो है अपना फॉर्म ऑनलाइन लगवा सकते हो। या इन नोटिफिकेशन डिटेल्स के हवाले से आप और कुछ जानना चाहोगी और कुछ आपको जानना है तो आप यहाँ पर राब्ता कर सकते हो और नोटिफिकेशन डिटेल्स वगैरह इसमें पा सकते हो। अब हम बात करेंगे यहाँ पर once again I repeat 26,326 vacancies है। अब हम बात करेंगे यहाँ पर सिलेक्शन लिस्ट के हवाले से। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने सिलेक्शन लिस्ट का बोला यहाँ पर कि JKSSB female supervisor का सिलेक्शन लिस्ट कब आएगा। तो यहाँ पर मैं आपको बताता जाऊँ कि पिछली बार काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने जो है रिप्रेजेंटेशंस डाली है आंसर की के हवाले से कि आंसर की गलत है। तो एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि इसमें रिवाइज्ड आंसर की आ जाए, उसके बाद इसमें जनरल मेरिट लिस्ट आ जाएगा। डायरेक्ट आपको मेरिट लिस्ट इसमें देखने को नहीं मिलेगा। सबसे पहले इसमें जो है इट इज़ एक्सपेक्टेड कि इसमें जो है आपको रिवाइज्ड आंसर की आएगा। जी हाँ, रिवाइज्ड आंसर की यहाँ पर आ सकती हैं, जिसमें आपको चंद क्वेश्चन जो हैं आपके या तो कुछ मार्क्स कम हो जाएंगे या ज़्यादा हो जाएंगे। अगर वो नहीं आती है तो उसके बाद आपको जो है इसमें देखा जाए तो सबसे पहले इसमें जनरल मेरिट लिस्ट आता है। जनरल मेरिट लिस्ट की नोटिफिकेशन जो ही निकल आएगी वो हम आपको ग्रुप में डालेंगे। और जनरल मेरिट लिस्ट होता क्या है, जनरल मेरिट लिस्ट में हर एक स्टूडेंट का स्कोर काउंट किया जाता है। जी हाँ, स्कोर जो होता है स्टूडेंट का, स्टूडेंट ने कितना स्कोर किया है तो वो आपको मेरिट लिस्ट में, जनरल मेरिट लिस्ट में देखने को मिलेगा। तो जनरल मेरिट लिस्ट में आप सिर्फ अपना स्कोर चेक कर, कर सकते हो किस स्टूडेंट ने कितना स्कोर किया है, और उसको उस बेस पे हम आपके साथ और एक cut off video, cut off video जो है शेयर करेंगे, जिसके, जिससे आप देख सकते हो। हमने ऑलरेडी एक्सपेक्टेड कट ऑफ डाला है, आप प्रीवियस वीडियो चेक कर सकते हो। तो जब जनरल मेरिट लिस्ट आएगा उसमें हम सारे स्टूडेंट्स का डेटा कलेक्ट करके निकाल सकते हैं कि कट ऑफ जो है कितना होगा। तो उसमें एक दो या डेढ़ मार्क्स का फ़र्क हो, फ़र्क होगा। तो उसके बाद जनरल मेरिट लिस्ट के बाद जब जनरल मेरिट लिस्ट निकलता है उसके बाद चंद दिन के बाद जो है आपका मेरिट लिस्ट निकलेगा। जी हाँ, मेरिट लिस्ट या हम कह सकते हैं सिलेक्शन लिस्ट। सिलेक्शन लिस्ट आपको जनरल मेरिट लिस्ट के बाद, सिलेक्शन लिस्ट में सिर्फ उन खुशनसीब स्टूडेंट्स का नाम होगा जिनकी सिलेक्शन हुई होगी, और इनमें से जो कोई भी लिस्ट सबसे पहले निकलेगा तो हम आपको अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में भी डालेंगे। व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। Thank you and thank you very much.